अल्रेट चैक इट आउट गाईज स्वागत आपको इस टून टैक में दोस्तो आज हम बात करेंगे मोटोरोला की तरफ से इंडिया में लाउंच होने वाले एक और ने लेटेस्ट 4G स्मार्टफोन के बारे में जो के मोटोरोला मोटो E32 तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मोटोरोला मोटो E32 की कम्पलीट डिटेल के बारे में ये मोबाईल इंडिया में कब लाउंच होगा किस प्राइस पुंट पर लाउंच होगा क्या इसके फीचर्स होगे और क्या आपको ये मोबाईल लेना चाहिए आफिन नहीं सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो ची लगए तो वीडियो को लाइक भी कर देना तो चलिए है सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाईल की डिस्प्ले के बारे में जिसमें 6.5 इंचिस के एक IPS LCD डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी Aspect Ashesio 229 होगा और Screen Density 270 PPI होगी अगर बात करें इस मोबाईल के स्क्रίν प्रोटेक्शन की तो इस मोबाईल में गुरिला गलास स्क्रίν प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी अगर बात करें इस मोबाईल के Weight की तो यह मोबाईल आपको 185 gram के साथ काफ़ी जाधा light weight भी देखने को मिलेगा और इस mobile का refresh rate 90 Hz होगा overall लगाया तो इस mobile की video picture quality आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी अगर बात करें इस mobile के build के तो इस mobile में front glass होगा और back of frame आपको plastic का देखने को मिलेगा तो इस mobile को local design आपको एकदम premium quality का देखने को मिल जाएगा अब चलते हैं इस mobile के अगले segment के तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के operating system, chipset और GPU के बारे में इस mobile में ender 12 operating system आपको देखने को मिलेगा chipset media tech helio g37 होगा जिसे कि आपको इस mobile की day-to-day performance एकदम smooth देखने को मिलेगी लेकिंग gaming के वक्त आपको थोड़ा heating issue भी इस mobile में देखने को मिलेगा अगर बात करें इस mobile के GPU की तो इस mobile में power weird GE8320 GPU आपको देखने को मिल जाएगा जिसे कि आपको इस mobile में काफी ज़्यादा lag issue भी देखने को मिलेगा overall दिखाया तो इस mobile का platform आपको decenty देखने को मिलेगा आप बात करते हैं इस mobile के main camera की जिसमें 50 और 2 mega pixel का एक dual camera setup आपको देखने को मिलेगा camera feature में इस mobile में HDR का feature भी आपको देखने को मिल जाएगा अगर बात करें main camera की video quality की तो आप इस mobile से 1080p में काफी अच्छी quality के photos और video shoot कर सकते हैं अगर बात करें selfie camera की तो इस mobile में 8 mega pixel का एक front camera आपको देखने को मिलेगा और front camera की video quality भी 1080p होगी overall देखा जाते हैं इस mobile में काफी अच्छी quality का camera segment आपको देखने को मिल जाएगा अब चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की memory के बारे में सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के card slot की तो इस mobile में micro SD card slot आपको देखने को मिलेगा internal memory 64 GB होगी अगर बात करें इस mobile के RAM की तो यह mobile बस आपको 4 GB में ही देखने को मिलेगा अगर बात करें sound quality की तो इस mobile में इस decent quality का आपको loudspeaker देखने को मिलेगा और 3.5 mm jack का feature भी इस mobile में होगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो इस mobile में fingerprint sensor आपको side mounted देखने को मिलेगा इसी के साथ आपको इस मुबाइल में proximity accelerated जैसे A to Z सारे sensor भी देखने को मिल जाएंगे लेकिन इस मुबाइल में आपको gyroscope का dedicated sensor देखने को नहीं मिलेगा आप बात करते हैं इस मुबाइल के battery के बारे में जिसमें 5000 mh के बड़ी अलग प्यों battery आपको देखने को मिलेगी अब चलते हैं इस मुबाइल के सबसे important segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस मुबाइल के color price और release date की सबसे बहले बात करते हैं इस मुबाइल के color की तो ये मुबाइल आपको black और blue color में देखने को मिलेगा इंडिया में इस मुबाइल का price 10,499 होगा अगर बात करें इस मुबाइल के release date की तो ये मुबाइल 4 अक्टूबर को release हो जाएगा overall दिखाया तो motorola की तरफ से आपको इस मुबाइल में काफी अच्छे feature देखने को मिलेंगे अगर आपको low budget में कच्छी performance वाले मुबाइल चाहिए तो ये मुबाइल आप ले सकते हैं अब सबसे आखिर माँ बारी आते हैं इस मुबाइल के rating की तो इस मुबाइल के सारे feature को देखते हुए इस मुबाइल के stone rating होगी 6.5 out of 10 अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like share जरूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताना इस मुबाइल का सबसे अच्छा feature आपको कौन सा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में